मानव पुत्र भी अपनी सेवा कराने नहीं, बल्कि सेवा करने तथा बहुतों के उद्धार के लिए अपने प्राण देने आया है। संत मत्ती का सुसमाचार, अध्याय 20 पद संख्या 28। आप सबों को जय यीशु। ख्रीस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज का सुसमाचार में दो महत्व की बातें प्रभु यीशु हमारे सामने रखते हैं। संत मत्ती के सुसमाचार में प्रभु तीसरी बार अपने दुख भोग और पुनरुत्थान की भविष्यवाणी करते हैं। वह कहते हैं अपने शिष्यों से, उन्हें प्राणदंड की आज्ञा मिलेगी, उनका उपहास किया जाएगा, कोड़ों से मारा जाएगा, क्रूस पर चढ़ाएँगे, लेकिन तीसरे दिन वो जी उठेंगे। लेकिन शिष्यों का मन देखिएगा, वे इन चीजों पर उतना दिलचस्पी नहीं दे रहे थे, वे अपने में व्यस्त थे। शायद जब प्रभु ने उनके दुख भोग मृत्यु के बारे में कहा, आपस में बात चल रही थी होगी, प्रभु के बाद कौन हम लोगों में से सबसे महान होगा, कौन प्रभु का जगह लेगा। इसलिए जेबेदी के दो पुत्र प्रभु के पास आते हैं। उनकी माँ उनसे निवेदन करती है, हम चाहते हैं कि मेरे दो बेटों में से एक दाएँ और एक बाएँ बैठ जाए। देखिएगा किस प्रकार शिष्यों के द्वारा अपने परिवार में भी समाचार पहुँच जाता है। वह पहली बात। दूसरी बात, उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए प्रभु सेवा भाव का महत्व उनके सामने रखते हैं। वह कहते हैं हमें सेवा में जीवन बिताना चाहिए। स्वयं मानव पुत्र भी सेवा कराने नहीं, लेकिन सेवा करने, दूसरों के जीवन में उद्धार के लिए आए थे। विश्वासियों, क्या हम आज भी अपने आप को महान सोचते हैं, मानते हैं? क्या प्रभु के वचन आज भी मनन चिंतन में मुझे लालायित नहीं करता है? हो सकता है हमारे पास सब कुछ है, प्रभु कृपा के द्वारा कुछ भी हम नहीं मानते हैं जो कुछ हमारे पास नहीं है। हम सोचते हैं कि हमारे पास सब कुछ है। प्रिय भाई तथा बहनों, ये आज पूछना है, मेरे अंदर वो सेवा का मनोभाव है क्या? शायद चालीसा काल एक अच्छा काल है, समय है, जिसके द्वारा हम अपने सेवा के द्वारा दूसरों को ख्रीस्त के बारे में बतला सकते हैं। प्रिय विश्वासियों, यिर्मयाह की दयनीय दशा को आज का पहले पाठ में दर्शाया गया है। उनकी प्रार्थना हम देख सकते हैं, किस प्रकार अपने आप को प्राण बचाने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। मेरे विश्वासियों, आज हमें यह ज्ञात कराना है, हम ख्रीस्ती होने के नाते, प्रभु के अनुसरण करने के नाते सेवा में और दूसरों की भलाई में जीवन बिताना है। आमीन।